Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम uh, शुरू करने वाले हैं पाठ क्रमांक 8, uh, कविता जिसका नाम है गज़ल और जिसको लिखने वाले हैं uh, कवि माणिक वर्मा। तो चलिए देखते हैं उन्होंने इस कविता में हमें क्या सीख दिया, इस कविता के माध्यम से उन्होंने हमें क्या बताया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले उन्होंने इस कविता के माध्यम से वो जो कहना चाहते हैं वो उन्होंने यहाँ पे संक्षेप में बताया है कि थोड़े से थोड़े में बताया है। प्रस्तुत गज़ल के अधिकांश शेरों में वर्मा जी ने हम सबको जीवन में निरंतर अच्छे कर्म करते हुए आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया है। मतलब इस गज़ल में अधिकांश शेरों में, ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा शेरों में जितने भी वाक्य आप देखोगे, लाइंस देखोगे, पंक्तियाँ, गज़ल है इसके लिए उसकी पंक्तियों को शेर कहा जाता है। तो उसमें ज़्यादातर शेरों में कवि ने हमें ये बताने की कोशिश किया कि हमारा जो जीवन है वो अच्छे कर्मों से बीतना चाहिए, अच्छे कर्मों से चलना हो, चलते रहना चाहिए। आगे उन्होंने ये बताया कि गज़लकार ने संदेश देते हुए कहा है कि अपने रूप रंग से सुंदर दिखने के बजाय अपने कर्मों से सुंदर दिखना आवश्यक है। मतलब हम सिर्फ ऊपरी चीज़ों से सुंदर दिखना चाहें तो वो गलत है। हम ऊपर से उतना सुंदर दिखने की कोशिश ना करें, बल्कि भीतर से, मतलब अंदर से, हमारा हृदय, हमारा मन भीतर, मन जो है वो उसका, या हमारे कर्म, या हमारे जो कर्म हैं वो सुंदर होने चाहिए, ये ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए शुरू करते हैं पहली दो लाइन गज़ल की, पहले दो शेर गज़ल की, जो क्या लिखा है देखिए कि आपसे किसने कहा स्वर्णिम शिखर बनकर दिखो, शौक दिखने का है तो फिर नींव के अंदर दिखो। चलिए इसमें जो कुछ कठिन शब्द है उसका अर्थ समझेंगे, जैसे स्वर्णिम, शिखर, शौक और नींव। तो स्वर्णिम का मतलब है सोने के रंग का, सुनहरा रंग, और शिखर का मतलब है सिर, चोटी, पीक। जैसे अगर पर्वत आप लोगे तो उसकी ऊंचाई, या आप किसी इमारत की ऊंचाई को आप समझ सकते हो, मतलब ऊंचाई आप एक हिसाब से समझ सकते हो शिखर यहाँ पे। शौक का मतलब होता है यहाँ पे ख्वाहिश, अपनी इच्छा, और नींव का जो मतलब है वो है फाउंडेशन, आधार, जिस बुनियाद जिसको बोलते हैं, जिसके आधार पे वो रुका है, टिका है। चाहे पेड़ की बात करिए, चाहे इस इमारत की बात करिए, चाहे इस सुनहरे पर्वत की बात करिए, जिसके आधार पे वो रुका हुआ है। चलिए अब इसका अर्थ समझते हैं कि आपसे किसने कहा कि स्वर्णिम शिखर बनकर दिखो, मतलब आपसे किसने कहा कि आप एक स्वर्ण शिखर बनकर दिखो। शौक दिखने का है तो फिर नींव के अंदर दिखो। आ, मतलब ये कि जिस तरह आप इस सुनहरे पत्थर को देखोगे या इस सुनहरे पर्वत को देखोगे, ये ऊँचे ऊँची इमारत को देखोगे तो इसकी शान को, इसकी जो तारीफ़ है उसको आप लोगों को बताओगे और हर इंसान इस शान की तरह और जिस तरह ये लोगों के तारीफ़ों का केंद्र बना हुआ रहता है, उसी तरह हर इंसान, हर व्यक्ति अपने जीवन में चाहता है कि लोग उसकी प्रशंसा करें, उसे एक ऊँचे पर्वत की तरह समझे, उसे एक इमारत की तरह समझे। लेकिन उन्हें क्या पता है कि ये इमारत जो खड़ा है या ये जो बड़े बड़े पेड़ जो एक खड़े हैं इस धरती पे, तो वो किसके वजह से खड़े हैं? तो वो अंदर की जो जड़ है, जो अंदर की नींव है उसके, जैसे इस इमारत की जो नींव है उसके अंदर जो छिपे हुए ईंट है, उसके अंदर जो ईंट छिपे हुए हैं, मजबूत ईंट जो छिपे हुए हैं, उनके वजह से ये सुंदर इमारत यहाँ पे खड़ा है। अगर वो वो अपने आप को न दिखते हुए भी इस पूरे इमारत को, इस दुनिया को बता रहे हैं, तो कवि वही कर, कहता है कि आप ऐसे चमचमाते हुए सुनहरे पर्वत या ऊंचे ऊंचे इमारतों के दिखने के या उनके जैसे चमक धमक दिखने के बजाय आपको अगर कोई शौक है दिखने का, तो आप उनके अंदर जिस नींव के वजह से वो इस दुनिया में अपनी प्रशंसा पा रहे हैं, उस नींव के जैसा आप बनिए। इस तरीके के नींव के पत्थर बन के आप लोगों को ऊंचाइयों तक पहुंचाइए। तो कवि यही कहता है कि आपकी भूल है कि आप एक स्वर्णिम शिखर जैसे चमचमाते हुए दिखना चाहते हो। अगर आपको सच में दिखना है तो उस चमचमाते हुए पर्वत या उस ऊंचे ऊंचे इमारत के नींव के जैसा आप दिखो, जिसके छुपे होने के बाद भी उसके मजबूती के वजह से ये पूरी इमारत दुनिया के सामने खड़ी है। चलिए इसके बाद दूसरा देखते हैं। देखिए क्या लिखा है कि चल पड़ी तो गर्द बनकर आसमानों पर लिखो, और अगर बैठो कहीं तो मील का पत्थर दिखो। चलिए इसमें जो कठिन शब्द है वो देख लेते हैं। जैसे गर्द का और मील का पत्थर का मतलब क्या है, तो गर्द का मतलब है धूल और मील का पत्थर है माइलस्टोन। ये जो पत्थर दिख रहे हैं ये क्या सीख देगा, ये हम अर्थ समझते हैं पहले, उसके बाद आपको समझेगा। तो एक बार देखते हैं फिर से कि चल पड़ी तो गर्द बनकर आसमानों पर लिखो, मतलब अगर आप चल पड़े हो, अगर आप अपने लक्ष्य के प्राप्ति के लिए आगे बढ़ने के लिए चल पड़े हो, तो एक गर्द बन जाओ, एक धूल बन जाओ और पूरे आसमान पर लिखो, मतलब आसमान आसमान पर छा जाओ। जैसे यहाँ पे देखिए कि अगर एक हवा चली तो जितने भी धूल हैं धीरे धीरे शुरू होते हैं उड़ना, और फिर एक वक्त ऐसा आता है कि वो पूरे आसमान को घेर लेते हैं, पूरा धूल ही धूल आसमान पे छा जाता है। तो मनुष्य को अपने लक्ष्य के प्राप्ति के लिए अगर आगे वो बढ़ रहा है तो अपने लक्ष्य के प्राप्ति के लिए वो इतनी कष्ट, वो एक कठोर परिश्रम करे जब तक उसे अपने लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है, और वो उसी तरह धूल बन के कष्ट करके पूरे आसमान पे छा जाए। मतलब जब वो चल पड़े तो वो पूरे आसमान पर छा जाए। जब वो ठान ले किसी चीज़ को पाने का तो वो उसे पूरा पाने के पहले वो पीछे न हटे, और पाने के बाद वो पूरे संसार में एक आसमान की तरह छा जाए सब।
हर तरफ उसके अच्छे कर्मों की प्रशंसा होने लगे। और फिर क्या लिखा है कि और अगर बैठो कहीं तो मील का पत्थर दिखो। और अगर इस अच्छे काम कर्मों के लिए या अपने लक्ष्य की प्राप्ति में अगर आप अग्रसर हो, अगर आगे की तरफ चल रहे हो और बीच में अगर आप कहीं बैठ भी जाते हो विश्राम के लिए या किसी कारणवश, तो आपका बैठना एक मील के पत्थर की तरह हो जो एक जगह पे रुका ज़रूर है, लेकिन यहाँ से आने जाने वाले जो भी मुसाफिर हैं वो उनको लक्ष्य बताता है कि आपका जो सफ़र है, आपका जो मंजिल है, आपसे कितना दूर अभी है, एक दिशा दिखाता है। तो अगर आप चलो तो आप गर्द बन जाओ, छा जाओ हर जगह पे। और अगर उस पथ पे चलते वक्त अगर आपको कहीं बैठना भी पड़े तो आप एक मील के पत्थर की तरह बैठो कि वहाँ पे आते जाते या आप बैठे हो, विश्रांति में हो, तो भी आप किसी के लिए मददगार साबित हो जाइए। चलिए इसके बाद देखते हैं आ, क्या लिखा। देखिए, सिर्फ देखने के लिए दिखना कोई दिखना नहीं, आदमी हो तुम अगर तो आदमी बनकर दिखो। यहाँ पे कोई भी कठिन शब्द नहीं है। आ, मतलब यहाँ पे देखिए, ये जो आप पिक्चर देख रहे हो इसमें सिर्फ ये दो बातें बता रहा हूँ कि ये रियल चीज़ है और ये एक बनावटी चीज़ है। तो मनुष्य को सुंदर दिखने के लिए सिर्फ अपने ऊपर अलंकार, अपने ऊपर आभूषण को रखकर, गहने, बाकी चीज़ों को सजाकर सुंदर दिखने में कोई दिखना नहीं है। अगर आदमी हो तो आप अपने हृदय से, अपने मन से सुंदर बनकर दिखाओ, क्योंकि आज की दुनिया में सब सुंदर दिखने के पीछे दौड़ रहे हैं, सब बाहर से सुंदर दिख रहे हैं, लेकिन हकीकत में अंदर से कौन सुंदर है ये हमें बाद में पता चलता है। तो कवि ये कहते हैं कि सिर्फ देखने के लिए अगर तुम्हें दिखना है तो वो कोई दिखना नहीं है। सिर्फ किसी को आप दिखा रहे हो सिर्फ ऊपर से कि मैं बहुत सुंदर हूँ, बहुत अच्छा हूँ, तो वो कोई दिखना दिखना नहीं है। अगर तुम सच में कोई आदमी हो तो आदमी या मनुष्य समझिए, अगर सच में आप एक आदमी हो या मनुष्य हो तो एक सच में एक अच्छा मनुष्य बनकर दिखो। चलिए आसान था, इसके बाद देखते हैं। ज़िंदगी की शक्ल जिसमें टूट कर बिखरे नहीं, पत्थरों के शहर में वो आईना बनकर दिखो। चलिए इसका जो कठिन शब्द है वो देख लेते हैं। शक्ल और आईना। तो शक्ल का मतलब है सूरत, आपका चेहरा, और आईना मतलब आपको मालूम है मिरर, शीशा। चलिए अब इसका जो अर्थ है वो समझते हैं। एक बार और देखते हैं कि ज़िंदगी की शक्ल जिसमें टूट कर बिखरे नहीं, पत्थरों के शहर में वो आईना बनकर दिखो। तो पत्थरों का शहर जो है, जो कष्टमय जीवन जो है, उसमें आप एक इस तरीके का आईना बनिए, एक इस तरीके का मिरर बनिए जो टूट कर बिखरे नहीं। मतलब ज़िंदगी में कितनी भी मुश्किल आए, ज़िंदगी की शक्ल मतलब जीवन, पूरी जीवन जितना भी मुश्किल भरा वक्त आए, आपको उसमें टूट कर बिखरना नहीं है, उसका सामना करना है। ऐसे पत्थरों के शहर में, ऐसे कठोर जी, जीवन में, ऐसे कठोर परिसर में आपको मेहनत करके एक अपने आप को एक इस तरीके का आईना बनना है कि उसके अंदर आप टूट कर बिखर ना जाए।
अपने मेहनत से, अपने लग्न से आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर पाएँ। तो कवि ने कहा है कि ज़िंदगी की शक्ल जिसमें टूट कर बिखर न जाए, आप उस तरीके का आईना बनिए ऐसे पत्थरों के शहर में। हर वक्त जहाँ पे आपको मुश्किल ने घेर रखा है, उसमें आप एक ऐसा आईना बने कि आप खुद को टूट कर बिखरते हुए ना देख पाएँ। मतलब अगर मनुष्य कठोर परिश्रम करेगा तो उसके लिए कोई भी मुश्किल नहीं है, कितनी भी अनुकूल परिस्थितियाँ उसके आसपास क्यों ना हो। चलिए अब आगे चलते हैं। आपको महसूस होगा तब हर एक दिल की जलन, जब किसी धागे सा जलकर मोम के भीतर दिखो। तो इसमें कठोर शब्द देखते हैं, महसूस, मोम और भीतर। तो महसूस का मतलब होता है एहसास करना, फील करना, और मोम का मतलब है मोमबत्ती, आप देख रहे हो कैंडल, और भीतर का मतलब है अंदर। कवि इस शेरों से ये बताना चाहता है कि आपको महसूस होगी तब हर एक दिल की जलन, आपको तब हर एक दिल की जलन का महसूस, फीलिंग होगा जब किसी धागे सा जलकर मोम के भीतर दिखो। जिस तरह देखिए ये मोम जो है, वैक्स जो है, ये अगर इसके आग की गर्मी से पिघल रहा है, जल रहा है, तो उसका जो फीलिंग है, वो जो जलन है, वो और किसको समझ में आ रहा है, और इस मोम के अंदर जो धागा है उसको समझ में आ रहा है, क्योंकि मोम के जलने के साथ साथ वो धागा भी जल रहा है, तो उस धागे को समझ में आ रहा है कि मोम के मोम की जो जलन है वो किस प्रकार की है। तो आपको हर इंसान के दिल के अंदर की जो जलन है, उसकी जो तकलीफ़ है, वो आपको तब महसूस होगा जब आप एक मोम के अंदर धागे जैसा रहोगे। अगर मोम के जलने से आप भी जल रहे हो तब आपको मोम के जलन का एहसास होगा। इसलिए हर मनुष्य को हर दूसरे मनुष्य के दुख तकलीफ़ों को समझना चाहिए, तभी वो उसकी क्या कर सकता है, सहायता कर सकता है। तो चलिए अब इसके आगे देखते हैं। इसमें क्या लिखा है कि एक जुगनू ने कहा मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, वक्त की इस धुंध में तुम रोशनी बनकर दिखो। चलिए इसका इसमें अर्थ देखते हैं जुगनू और धुंध का। तो जुगनू ये एक कीड़ा है, इंसेक्ट है समझिए। तो जुगनू मतलब एक फायरफ्लाई जिसको बोलते हैं, और धुंध का जो मतलब है वो है कोहरा, अंधकार ऐसा समझिए, धुआं। तो इसका अर्थ क्या देखते हैं, एक बार पढ़ के फिर से देखते हैं कि एक जुगनू ने कहा, तो एक जुगनू ने कहा, इस कीड़े ने कहा, चमकते हुए कीड़े ने, कि मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, मैं हूँ तुम्हारे साथ, लेकिन कब? वक्त की इस धुंध में तुम रोशनी बनकर दिखो। पहले तुम रोशनी बनो, तुम रोशनी बनकर दिखो, तब इस वक्त के इस अंधकार में मैं तुम्हारे साथ हूँ। मतलब ऐसा समझा जाता है देखिए कि हर एक मुश्किल का कोई ना कोई रास्ता होता है, तो उस रास्ते के लिए पहले आपको हिम्मत बांधना पड़ेगा, तब आपको उस रास्ते का हल मिलेगा। तो जब आप एक रोशनी बनकर दिखोगे, जब आप एक हिम्मत बांधोगे, तब आपके साथ एक सहायता करने के लिए जुगनू है। मतलब आपके पास हल तो है उस अंधकार के लिए, पर उस हल को पाने के लिए, उस सॉल्यूशन को पाने के लिए सबसे पहले आपको इरादा करना पड़ेगा, तब जाके आपकी कोई सहायता करेगा और वो है एक जुगनू। तो जुगनू ये कहता है कि मैं आपके साथ हूँ ज़रूर, मैं एक चमचमाते हुए आपके अंधकार को रोशन कर दूंगा मैं ज़रूर, लेकिन सबसे पहले उस अंधकार में आप खुद इरादा तो करो रोशन बनकर जल दिखने का। मतलब आप पहले उस दुख भरे अंधकार का सामना करने के लिए एक रोशनी जैसा एक आप उम्मीद तो बनो, पहले आप अपने अंदर ठानो तो पहले, तब मैं आपको सहायता करूँगी एक जुगनू बन के। तो एक बार फिर समझ लेते हैं कि एक जुगनू ने कहा मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। तो मतलब एक किरण की रोशनी ने कहा, एक उम्मीद ने कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन कब? वक्त के इस धुंध में तुम रोशनी बनकर दिखो, पहले आप तो हिम्मत बांधो, तब मैं आपके साथ आपके सहायता के लिए हूँ। चलिए इसके बाद देखते हैं। एक मर्यादा बनी है हम सभी के वास्ते, गर तुम्हें बनना है मोती सीप के अंदर दिखो। चलिए इसमें कठिन शब्द समझते हैं कि मर्यादा और सीप का मतलब क्या है। तो मर्यादा का मतलब है लिमिट, आपका एक सीमा, हद, जिसके बाहर आप नहीं जा सकते हो, और सीप का मतलब आपको मालूम है ये शंख। अब इसका अर्थ समझते हैं, एक बार पढ़ के देखते हैं पहले कि एक मर्यादा बनी है हम सभी के वास्ते, मतलब हम सभी मनुष्य के लिए एक मर्यादा है, एक सीमा है, एक बाउंड्री है, एक हद है, उसको लांघना नहीं चाहिए या उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। हर एक, जैसे हर एक मनुष्य का एक अपना एक सांस्कृतिक बंधन है, हर एक कार्य आप अपने संस्कृति के अंदर जो आपकी मर्यादा है उसके हद में करिए, संस्कृति का उल्लंघन मत करिए, मान मर्यादा कायदे कानून का उल्लंघन ना करिए। तो ये जो सीमा है, ये जो हद है, ये सबके लिए बनी है। अब अगर हद में रह के आप चमक नहीं पाओगे, ये आप अगर सोचते तो ये आपकी गलती है, क्योंकि एक सीप के अंदर एक छोटा सा कण वक्त के बाद एक इस तरीके का मोती बन जाता है जिसकी कीमत बेहद ज़्यादा होती है। तो अगर वो कण मोती बना है तो एक सीप के अंदर बना है, मतलब सीप जो था वो उसकी एक लिमिट थी, वो लिमिट के अंदर रह कर भी एक बहुमूल्य मोती बना है। इसलिए हमें भी, मनुष्य को भी अपनी सारे कार्य जो है वो एक हद में रह के, एक लिमिट में रह के, अपने नियमों के अंदर रह के वो कार्य करना चाहिए। चलिए इसके बाद जो है वो देखते हैं। डर जाए फूल बनने से कोई नाजुक कली, तुम ना खिलते फूल पर तितली के टूटे पर दिखो। चलिए इसमें जो अर्थ है वो देखते हैं नाजुक का। तो नाजुक का मतलब है कोमल, मुलायम। तो इसमें क्या लिखा है कि डर जाए फूल बनने से कोई नाजुक कली। अगर कोई नाजुक कली है और वो फूल बनने के लिए डर रही है, वो फूल बनना नहीं चाहती है, क्योंकि हो सकता है कि फूल बनने के बाद फिर तितली आए और उसे परेशान करे, उसके जो जूसेस है उसको सक करे और उसे परेशान करे, या वो किसी परेशानी में आ जाए। तो एक अगर फूल बनने वाली जो नाजुक कली है वो अगर डर जा रही है तो तुम्हें क्या करना है, तुम न खिलते हुए उस फूल को, मतलब उस कली को तो न तुम न खिलते फूल पर तितली के टूटे पर दिखो। तो आप उसे समझाओ कि वो तितली एक टूटे पर जैसा है, मतलब वो आपको कुछ परेशानी में, दुविधा में नहीं डाल सकता है, वो आपको परेशान नहीं कर सकता। मतलब आप किसी बेसहारा को आप एक सहारा दीजिए, आप उसकी हिम्मत बांधिए, उसे और टूटने न दीजिए। इस तरीके का आपको कार्य करना है। तो वही लिखा है कि अगर डर जाए फूल बनने से कोई नाजुक कली, अगर कोई नाजुक कली सॉरी कली फूल बनने के लिए डर रही है तो आपको हिम्मत बांधना है। वो जिस तितली से डर रही है आप उसे बताइए कि उसके अंदर कोई ताकत नहीं है, उसके पर टूटे हुए ऐसा समझिए, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है, आपको हिम्मत बांधना चाहिए, कवि ये बताना चाहते हैं। चलिए इसके बाद आखिरी जो दो शेर है वो देखते हैं। आ, क्या लिखा है देखिए, कोई ऐसी शक्ल तो मुझको दिखो सॉरी दिखे इस भीड़ में, मैं जिसे देखूं उसी में तुम मुझे अक्सर दिखो। तो इसमें जो अर्थ है वो देखते हैं कि शक्ल का मतलब फिर से सेम है, चेहरा, और अक्सर मतलब हमेशा। तो कवि ये कहते हैं कि कोई ऐसी शक्ल तो मुझको दिखे इस भीड़ में, मतलब इस पूरे दुनिया में, इस पूरे दुनिया के भीड़ में मुझे कोई एक ऐसा व्यक्ति तो दिखे, कोई एक ऐसा शक्ल तो दिखे, मैं जिसे देखूं, जिसे मैं देखूं उसी में तुम मुझे अक्सर दिखो। मतलब मैं किसी एक ऐसे व्यक्ति की व्यक्ति की तलाश में हूँ जो इस भीड़ में मुझे मिल जाए, और फिर उस अच्छे व्यक्ति के मिलने के बाद आप सभी उस व्यक्ति से सीख लो, मतलब उस अच्छे व्यक्ति के गुणों को आप भी सीख लो, आप भी एक अच्छे व्यक्ति बन जाओ, और इस भीड़ में ज़्यादातर लोग फिर उस व्यक्ति से सीख कर अच्छा इंसान बन जाए। और इसलिए मैं फिर उसके बाद मैं जिसे देखूं उसी में तुम मुझे अक्सर देखो। मतलब अगर हर व्यक्ति एक अच्छे व्यक्ति के गुण को सीखता है, अच्छी आदतों को सीखता है और वो अच्छा बन जाता है, तो उस भीड़ में फिर हम जिसे देखेंगे हमें वो अक्सर अच्छा दिखाई देने लगेगा। तो चलिए इसे लिया था गज़ल मेरी इबादत है में से। तो यहाँ पे ख़त्म होता है ये गज़ल की सभी शेरें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.